ये जलूस ये नारेबाजी नाराज हुए कलम के सिपाहियों का है। तिर फिस में हम लोगों को आजपस्विक है कि दो दिन में अमरट को सिलोची जो सरमा जी है उनको जाज भी गई है निस्बाज जाज होगी तो उनका एंपर मुकदमा पंजीकरत होगा और यज़ नहीं होता है तो इस बार पूरे सहर में ट्रूप नीकाला जाएगा पत्रकार पर भाई जिते तुनों खेका लेगें। समझ रहे हैं आप लोग इस बार माद धना आगा अगली बार लंडे स्पर प्रिदर्स्वन होगा। बहले हम लोग किलाब कोई मुकजमा पंजी करस्तों नहीं हो जाएं। कोई तवन्ना नहीं जे लोग पुछ नहीं हो। रालू बाला प्रेकर निबढ़ गया है। काड उनों जो च्छीना था जो वहां जिसमें च्छीना है। सियो साथ उसकी भी आने वाले समय में जाज करेंगे। मेरी विसेश से बाद हुई थी विसेश की जीमत में नहीं मार रहे थे सियो साथ से फूल किया, सियो साथ से अस्टेफ किया पुरवाया। और जोनों बाडियों वेशे साथ सोला कर वाई। और अच्छा लगा मुझे। कोई काइम साइग मुझे लग रहा है। यहां पे भी होगा। हम पत्रकारों की जीत होगी यहां पे। पौट पर अपने पिता के वारे पूसता है पत्रकार बताने पर। मार बीट की जाती है। भी सिदा रुपए मागे जाते हैं थोलने के नाम पर। जब नहीं दिया जाता है तो एक सोट्याबर में चालांग जाता है। जी उसी के प्रद आज हम लोगों ने दखना पर दसने किया। खबर की मताबिक सत्तेंद्र बीर सिंग एक अख़वार में पत्रकार है। उनके भाई सुनील कुमार पुत्र अओधिस सिंग है। ये सभी निवासी चौरासिया मजोला के रहने वाले हैं। सुनील कुमार के सस्राल वालों ने थानहा मौव दर्वाजा में एक जूटी तहरीर दे। जिसके चलते पुलिस ने उनके घर पहुँचकर पिता जी ओधिस सिंग को जबरन गाली गलोश करते हुए थानी ले गई। पत्रकार का आरोप है कि उनके पिता जी इस चूटी तहरीर से अंजान थे। मामले में आगे पत्रकार का ये भी आरोप है कि उसके पिता जी को छोड़ने के लिए पुलिस ने 20,000 रुपे भी मांगे। रुपे ना देने की इस्तिती में उनके साथ अभधर बेभार किया गया और कारूनी कारवाई कर दी गई। मामले को देख सतियंदर सिंग वीर के पत्रकार साथी नाराज हो गया जिसकी एवज में पत्रकार नियाई की मांग करने लगे। एक चुट पत्रकारों ने जुलूस निकाला और फरुखाबाद के पुलिस अधिक्षक महोदे को ग्यापन दे कर नियाई की मांग की। पत्रकार चाहते हैं किसी इमानदार अफसर के द्वारा मामली की चांच कराई जाए और थाना माउ दर्वाजा के एस्सो को हटाया जाए और उनकी प्रति उचित करवाई की जाए। आप देख रहे थे फरुखाबाद से धर्मबीर शाक्र की रिपोर्ट